आप सुन रहे हैं एहसास नमश्कार मैं हूँ नंदीता बसु आज मैं आपको मेरी लिखी नजब इक्तियार सुनाने जा रही हूँ इक्तियार आइनागर ने भी कोशिश की थी तेरा असली चहरा दिखाने की आइनागर मतलब दरपन बनाने वाला आइनागर ने भी कोशिश की थी तेरा असली चहरा दिखाने की पर मेरे इक्तियार में कहा था इक्तियार मतलब नियंद्रन पर मेरे इक्तियार में कहां था अपनी महबबत से हार मानने की आइनागर ने भी कोशिश की थी तेरा असली चहरा दिखाने थी गैरों से क्या हम अपनों से हारे थे तुझे तो आदत थी दिल बहलाने की आइनागर ने भी कोशिश की थी तेरा असली चहरा दिखाने की वक्त बहुत बीता तेरे बिना बहुत गुजारा फिर भी नजरे दर से कहां हटे थी आइनागर ने भी कोशिश की थी तेरा असली चहरा दिखाने की ख्वाब देखते रहे हकीकत में तो जुदाई थी हर सुबह तुझे भूलने की कसम खाई थी हर सुबह तुझे भूलने की कसम खाई थी हर शाम मैंने वो कसम भूलाई थी हर शाम मैंने वो कसम भूलाई थी आइनागर ने भी कोशिश की थी तेरा असली चहरा दिखाने तहफुज में रहता था तहफुज मतलब सरक्षन तहफुज में रहता था मेरा दिवाना दिल उसने अपने रहवर से ठोकर खाई थी आइनागर ने भी कोशिश की थी तेरा असली चहरा दिखाने थी जीने की वज़ा ढूड़ी मैंने कई बार तेरे बिना मैंने कब अपनी दुनिया बसाई थी मेरी हर गजल क्यों तुस्से अलग नहीं हो पाती मेरी हर गजल क्यों तुस्से अलग नहीं हो पाती देखो मेरी कलम ने क्या वफानी भाई थी आइनागर ने भी कोशिश की थी तेरा असली चहरा दिखाने थी उमीद करती हूं आपको ये नजब जरूर पसंद आई होगी और अगर आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और आपके कमेंस और लाइक्स मेरे लिए बहुत खास हैं उन्हें जरूर भेशते रहिएगा मिलते हैं बहुत जल कुछ नया और खास लेकर अरवीदा